असलाम अलेकुम बच्चों मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छी तरीविश से लेसन नमर ट्वेंटी समझ गए होंगे रीडिंग भी करें होंगे हाट बर्स भी कर चुकेंगे आज हम लेसन नमर ट्वेंटी के इस पर दे लेटर्स करेंगे बच्चों इन अलफास को अलाग अलाग करके लिखे इन अलफास को अलाग अलाग करके लिखे इन अलफास को अलाग अलाग करके लिखे इन अलफास को अलाग करके लिखे इन अलफास को अलाग करके लिखे इन अलफास को अलाग करके लिखे इन कि आहिए बच्चों बिजली है किया बिजली विए जीन गुं हुआ कि लाम बिचली यह कहा है तेल तेल यह लंक तेल क्या है यह बश्नी तो 800-1 नून ई कहा ये रोशनी रेवा रोशी नून ई कहा ये रोशनी ये कहा बल्प कहा ये बल्प बे लाम बे कहा ये बल्प बे लाम बे बल्प है मीटर कहें मीटर मीम ये मीम ये टे रे मीटर कहें मीटर मीम ये टे रे मीटर कहें चिराख चीम रे अलीफ जैन कहें चिराख कहें चिराख गरम गाफ रे क्या है ये गरम क्या है ये फिटिंग है क्या है फिटिंग फे टे नून गाफ क्या है ये फिटिंग बच्चो ये क्या है गाउं गाफ अलीफ वाव हमजा वाव क्या है ये गाउं ये क्या है बिजली बे जीम लाम इ कहा है ये बिजली, टेल कहा है ये टेल, टेल, रोशनी, रेवारो, शीन, नून, इ कहा है रोशनी, ये कहा है बल्प, बे, लाम, बे, बल्प, मीटर है ये कहा है, मीटर, मीम, ये, टे, रे, मीटर, चिराज, चीम, रे, अलीव, जेन, कहा है ये चिराज, गर, गरम है, ये कह गाफ रे मिम गरम कहा फिटिंग क्या है यह फिटिंग फे टे नून गाफ फिटिंग बच्चो यह अच्छी तरीखे से आपना रीडिंग करेंगे और रिद करकर नीठ है अनिक में करके पोस्ट करेंगे बच्चो टेक और रीडर्स लेसेन नमबर 20 और पेश नमबर 81 इसमें कि खाली जगा अब भरे लिखेंगे अपन लोगा चलिये यह कहा है खाली जगा भरे क्या ही खाली जगा भरे फिर्द ब्लेंग से देखें सरों का डैश जला कर रोशनी की जाती थी क्या करते थे i.एक क्यों से तेल दो मतरा तेल, देखिए, फर्स्ट वन है ये, मिती के चिरागों में सरसो का तेल जलाए कर रोशनी की जाती थी, हो गया, सेकेंड वन, सरकार ने हर गली में डैश के खंबे लगा दिये हैं, क्या लगा दिये थे, बिचली का है, बे, जीन, लाम, ये, क्या लगा है, सरकार ने हर गली में खंबे लगा दिये हैं, क्या दिये थे, अब तो डैस दबाते ही पूरे घर में रोशनी हो जाती है, क्या दबाते ही हो जाती है, बटन, बे, पे, नून, बटन बेटे नून क्या होता है बटन बेटे नून बटन होता अब तो बटन दबाते ही पूरे घर में रोशनी हो जाती है यह फोर्थ वन है देखे जब स्विच ओफ करते हैं तो बिजली डैश तक जाने से रुप जाती है क्या है रुप जाती है तो बिजली किस में जाती है बल्प क्या है बल्प बे लाम बे बल्प बे लाम बे बल्प बे लाम बे बल्प बे बल्प है यह क्या है यह बल्प है देखे जब स्विच ओफ करते ही है तो बिजली बल्प तक जाने से रुप जाती है यह आप लोगा यह हां पर देट लिखकर नीट हैंड कर लिखेंगे निटी के चिरागों में सरसों का पेल जलाकर रोशनी की जाती थी सेकेंड वन है सरकार ने हर गली में बिजली के खंबे लगा दिये हैं थर्ड वन अब तो बटन दबाते ही पूरे घर में रोशनी हो जाती है जब स्विच आफ करते हैं तो बिजली बल्क तक जाने से रुक जाती है बच्चों ये पेज नमबर एट्यूण में है आपर नीट हैंटिंग करके रीडिंग करके लीडर के अंदर ही करकर पोस्ट करेंगे अल्ला हाफिज